हेलो दोस्तों, इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हर कोई चाहता है कि Crorepati बने, तो हम यहाँ पे बीस हज़ार से पाँच सौ पैंसठ करोड़ कैसे बनेगा मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। कौन सा फंड ले, कहाँ इन्वेस्ट करे। दोस्तों, अडानी पावर की मैं बात कर रहा हूँ। आप यहाँ पे देख रहे हैं अडानी पावर का कैपिटल कितना बढ़ गया है। दोस्तों, यहाँ पे देखिए तो अगर आपने अगर पाँच साल पहले इन्वेस्ट किया किया होता तो आज जो पच्चीस रुपये का शेयर था आज वो दो तीन सौ नब्बे रुपये का शेयर हो चुके हैं। तो बता रहे हैं कि यहाँ पर एक सौ छियासी परसेंट का ग्रोथ दिया है। जहाँ जैसे कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ प्राइस चेंज एनालिसिस में कि एक महीने में सत्रह पॉइंट आठ परसेंट का ग्रोथ दिया है, तीन महीने में बारह पॉइंट चार परसेंट का ग्रोथ दिया है और एक सौ चौंसठ पॉइंट आठ परसेंट का ग्रोथ छः महीने के भीतर दिया है। एक साल का अगर बात करें तो एक सौ छियासी पॉइंट एक परसेंट का ग्रोथ दिया है अडानी पावर ने दोस्तों। तो इसीलिए मैं बता रहा था कि अगर यहाँ पे अगर निवेश करेंगे आप तो ये सबसे बेस्ट फॉर्म है दोस्तों। और रेसिस्टेंस एंड सपोर्ट की बात करते हैं हम कि फर्स्ट रेसिस्टेंस लगा था दो सौ छियानवे पॉइंट पाँच पे, सपोर्ट मिला था दो सौ नब्बे पर दोस्तों। सेकंड रेसिस्टेंस लगा था दो सौ निन्यानवे पे और सपोर्ट मिला था दो सौ पचासी पॉइंट नौ पे। थर्ड रेजिस्टेंस लगा था तीन सौ तीन पॉइंट एक पे, सपोर्ट मिला था दो सौ तिरासी पॉइंट चार पे। तो दोस्तों ये जो कैपिटल है, ये जो अडानी पावर है, इसमें भी बहुत पावर है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कितना पावर है, तो बुलिश में देख रहे हैं आप पंद्रह है चल रहा है और वेरी से सिर्फ एक चल रहा है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि पाँच दिन पहले तक इसका ऐसे जो कैपिटल का प्राइस था, शेयर पर कैपिटल प्राइस था दो सौ नब्बे पॉइंट नौ रुपये पर शेयर था। दस दिन पहले दो सौ सतासी रुपये, बारह दिन पहले दो सौ पचासी रुपये, बीस दिन पहले दो सौ बेरासी रुपये, छब्बीस दिन पहले दो सौ अस्सी रुपये और पचास दिन पहले दो सौ इकहत्तर रुपये नब्बे पैसे, सौ दिन पहले दो सौ तैंतालीस रुपये और दो सौ दिन पहले की बात करें तो एक सौ पचहत्तर रुपये ये शेयर था दोस्तों। यहाँ पे मार्केट कैप की बात करते हैं तो एक लाख बारह हज़ार तीन सौ बानवे पॉइंट सिक्स हाईएस्ट ग्रोथ है दोस्तों, हाईएस्ट ग्रोथ और ऐसा हाई इन दी इंडस्ट्री, सबसे ज़्यादा इसका ऐसा प्रॉफिट मार्जिन है और सबसे ज़्यादा इसका ऐसे वैल्यू है शेयर्स का दोस्तों। कंपनी का सबसे ज़्यादा वैल्यू आप यहाँ पे देख रहे हैं, प्रॉफिट भी देख रहे हैं चार हज़ार नौ सौ ग्यारह पॉइंट छः करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और इंक्रीज़ हुआ है जो कैपिटल दो सौ छियासी पॉइंट सात परसेंट इंक्रीज हुआ लास्ट ईयर से। और यहाँ पे देख रहे हैं ग्राफ कितना तेज़ी से बढ़ा है दोस्तों, इतना तेज़ी से ग्राफ किसी का भी नहीं बढ़ा है, किसी भी कंपनी का नहीं बढ़ा है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो शॉर्ट का, तो स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट को देखकर ही हम किसी फील्ड में अगर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो स्ट्रेंथ पंद्रह है और अपॉर्चुनिटी चार है और वीकनेस दो सिर्फ है, थ्रेट सिर्फ एक है दोस्तों। तो कोई टेंशन नहीं है अगर आप यहाँ पे निवेश करते हैं तो। Cash from the operating activity की बात करते हैं तो एनुअल देख रहे हैं यहाँ पे दो हज़ार अठारह की बात करते हैं तो पाँच सौ, पाँच हज़ार एक सौ करोड़ का था, यहाँ पे दस हज़ार दो सौ बत्तीस करोड़ का हो गया दो हज़ार बाईस में दोस्तों। टोटल असेट एनुअल की बात करते हैं तो देख रहे हैं धीरे धीरे ये इंक्रीज़ कर रहा है। और शेयर्स की बात करते हैं, total share holding fund annual growth crore में अगर बात करते हैं तो देखिए दो हज़ार अठारह में नौ हज़ार पाँच सौ उनचालीस पॉइंट तेरह करोड़ का था, जो कि सात हज़ार तीन सौ बाईस पॉइंट उनतीस करोड़ हो गया 2022 में। मतलब कि ये अपने शेयर्स को कम कर रहे हैं अडानी जी, अपने शेयर्स को अपने पास रख रहे हैं क्योंकि ये शेयर ऐसे बढ़ने वाला, बूम करने वाला है दोस्तों। एफ I F I I का इसमें जो होल्डिंग था वो देख ही लिए, पब्लिक का सिर्फ सात पॉइंट सैंतालीस परसेंट का ही होल्डिंग है। इंडिविजुअल का होल्डिंग जो देख रहे हैं और अदर्स का सिर्फ पाँच परसेंट का होल्डिंग दे हैं। और यहाँ पे देख रहे हैं प्रमोटर मतलब अडानी पावर का, अडानी जी का देख रहे हैं जो सिर्फ उनका है, उनका चौहत्तर पॉइंट संतानवे परसेंट उनका सिर्फ अपना इसमें शेयर्स है दोस्तों। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ ऑनरशिप पैटर्न को, तो यहाँ पे देख लीजिए प्रमोटर्स का है ऐसे चौहत्तर पॉइंट संतानवे परसेंट जो कि रेगुलर है, कभी इसमें से एक परसेंट भी कम नहीं हुआ है दोस्तों। इंडिविजुअल का सात परसेंट है, थोड़ा सा बढ़ता है घटता है क्योंकि ऐसे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स का भी घट बढ़ रहा है, इसीलिए यहाँ पे हम कैलकुलेशन करते हैं कि हमारा फंड किस तरह से पूरेगा दोस्तों, करोड़ों का किस तरह से। SIP हम बीस हज़ार रुपया लेते हैं, बीस हज़ार रुपया मंथली इन्वेस्ट करते हैं, टेन्योर पैंतीस साल का ले लेते हैं और रेट ऑफ रिटर्न अगर हम पच्चीस परसेंट का लेते हैं, लमसम हम नहीं इसमें लमसम में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं इसलिए जीरो रखा है। तो देख रहे हैं कि Investment Investment अमाउंट हमारा जो है चौरासी लाख रुपया का है और जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो पाँच सौ पैंसठ करोड़ का है दोस्तों। पाँच सौ पैंसठ करोड़ सिर्फ पैंतीस साल में, पैंतीस साल में लोग जवान होते हैं दोस्तों। यहाँ पे जब जवानी आपकी चढ़ेगी तो दोस्तों पाँच सौ पैंसठ करोड़ का फंड तैयार हो जाएगा सिर्फ बीस हज़ार रुपया मंथली इन्वेस्ट करने पे। अगर आप चाहते हैं कि अपने कैपिटल को ग्रो करना और चाहते हैं कि एकदम फंड बनाना, करोड़ों का फंड बनाना, तो दोस्तों इस वीडियो को गौर से देखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि ऐसे Investment से रिलेटेड सारे वीडियो का मैसेज आपके पास पहुंच रहे दोस्तों। Thank you, धन्यवाद।